दोस्तो धर्ती पर बेहत खतरनाक साप पाई जाते हैं और कई इतने खतरनाक होते हैं अगर वो साप काट भी ले तो पल भर में इनसान की मौत हो सकती है इसकी वजह से साप का नाम सुनते ही लोगों के रॉंक्टे कड़े हो जाते हैं लोग तो ऐसे होते हैं कि साप की फोटो देखकर ही डर जाते हैं, दुनिया में तीन हजार से ज्यादा साप की परजातिया पाई जाती है, लेकिन किया आप जानते हैं कि दुनिया में एक ऐसा देश है, जहां पर एक भी साप नहीं मिलते हैं, ये जानकर आपको हैरानी होगी क ये बिल्गुल सच है और इस देश में साप नहीं पाये जाने की वज़ा भी बेहत हैरान करने वाली है अगर आप नहीं जाते हैं तो मैं उस देश के बारें बताऊंगा और इसके साथ ही मैं ये भी बताऊंगा कि इस देश में साप नहीं होने की वज़ा क्या है तो चली जानता है कि वो देश कौन सा है दुनिया में आरलेंड एक ऐसा देश है जहाँ पर साप नहीं पाए जाते हैं इस देश में साप ना होने की सबसे पहली वज़ा पौरणीक वज़ा है बताये जाता है कि आरलेंड में सैंट पैटरिक नाम के एक संथ होते थे सैंट पैटरिक ने इसाई धर्मी की रक्षा के लिए देश भर के सांपों को एक साथ घेर लिया था इसके बाद उन्होंने सांपों को आरलेंड से बाहर निकाल कर समुद्रे में फेक दिया था उन्होंने 40 दिन तक भूखे पेड ड्रह कर ये काम किया था दूसरा है साइंटिफिक वजा साइंटिस कहते हैं कि आईरलेंड में कभी साप नहीं रहते थे जिवस में अविलेक विभाग में भी इस देश में सापों के ना होने का रिकोड है आईरलेंड में साप ना मिलने के पीछे एक और कहानी है आईरलेंड में साप पाए जाते थे लेकिन बहुत ज़्यादा ठंड होनी की वज़े से विलूप्थ हो गए इसलिए माना जाता है कि बहुत जादा ठंड होनी की वज़े से यहाँ पर साप नहीं मिलते हैं सबसे हैरान कर देने वाली बात ये है कि आरलेंड में 12,800 इसब पुर्वे से भी पहले इंसानों के होने के सबूत है इस देश में एक 900 साल पुराना बार भी है जो अभी तक चल रहा है इस बार का नाम सिंस बार है न्यूजलेंड में भी साप नहीं पाए जाते हैं और इस देश में कई जंगली जानवर मिलते हैं लेकिन आज तक यहाँ एक भी साप नहीं मिलता है इस देश में सिर्फ सिप कली है तो दोस्तो बस आज कलिक नहीं I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा आप हमें कॉमेंट करके बताई कि आप जिस जगा पर रहते हैं वहां साब पाई जाते हैं या फिर नहीं Thank you for watching this video